PM Modi बोले, परिवारवाद की सच्चाई बताई तो गालियां देने लगे। गांधी, जेपी, कर्पूरी और अंबेडकर ने भी अपने परिवार के लिए कुछ नहीं किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को बिहार के बेतिया में सभा की। उन्होंने अपने 25 मिनट के भाषण में लालू यादव का नाम लिए बिना परिवारवाद और जंगलराज पर उनको घेरा, साथ ही इंडिया पर सवाल खड़े किए। पीएम मोदी ने कहा, राजद, कांग्रेस और इनका इंडिया अभी भी बीसवीं सदी में जा रही है। हम घर घर को सूर्य घर बनाना चाहते हैं, लेकिन झंडे गठबंधन लालटेन के दम पर ही आगे बढ़ना चाहता है। जब तक बिहार में लालटेन की लो रही तब तक एक ही परिवार का विकास हुआ। आज जब मोदी इनको सच्चाई बताते हैं तो ये मोदी को गाली देते हैं, कहते हैं मोदी का परिवार नहीं है। मोदी ने कहा, क्या झंडी गठबंधन को लूटने का लाइसेंस मिलना चाहिए? परिवारवाद और भ्रष्टाचार के कट्टर समर्थक से ये आज अंबेडकर, लोहिया, बापू को भी कटघरे में खड़ा करते हैं। इन्होंने भी परिवार को बढ़ावा नहीं दिया, देश के लिए खुद को खपा दिया। मोदी का पांच दिन में बिहार का ये दूसरा दौरा है। इससे पहले दो मार्च को उन्होंने औरंगाबाद में जनसभा दी। पीएम ने कहा कि ये एनडीए सरकार की यही कोशिश है कि बिहार में ही युवाओं को रोजगार मिले। बिहार में बाईस हजार करोड़ से एक दर्जन फूलों का निर्माण हो रहा है। मंच पर राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी, विजय सिन्हा और मंत्री विजय चौधरी भी मौजूद रहे। कार्यक्रम में गायिका अनुराधा पौडवाल ने प्रस्तुति दी। बेतिया में पीएम मोदी ने यूपी और बिहार के लिए लगभग 12,800 करोड़ की सड़क, गैस और IT से जुड़ी योजना का उद्घाटन और शिलान्यास किया।
चुनाव में ये जो इंडी गठबंधन वाले हैं ना, उनको पता है अब वो कहीं के रहने वाले नहीं है और अपनी हार तय देख इंडी गठबंधन के निशाने पर खुद भगवान राम भी आ गए हैं। यहां बेतिया में मां सीता की अनुभूति है, लव कुश की अनुभूति है। इंडी गठबंधन के, के लोग जिस तरह प्रभु श्री राम और राम मंदिर के विरुद्ध बातें बोल रहे हैं, ये पूरे बिहार के लोग देख रहे हैं। और बिहार के लोग ये भी देख रहे हैं कि भगवान श्री राम का अपमान करने वालों का साथ कौन दे रहा है। यही परिवारवादी हैं जिन्होंने दशकों तक राम लला को टेंट में रखा। यही परिवारवादी है जिन्होंने राम मंदिर न बने इसके लिए जी तोड़ कोशिश की। आज भारत अपनी विरासत, अपनी संस्कृति का सम्मान कर रहा है, तो इन लोगों को इसकी भी परेशानी हो रही है।